पूज़ा विधि से अभिमंत्रिक कर प्रोफेसर गुर्दीप अरोडा जी ने सूर्य मनियंत्र को तयार किया है जो इंसान फोबिया यानि डर की बिमारी से पीडित है उन्हें निडर बनाता है जो रोज सूरे मनी यंत्र के दर्शन करता है यह सूरे मनी यंत्र आपको काम्याबी की बुलंदियों तक पहुँचाता है और अपने अपनों का जीवन बदलने के लिए अपने घर ले आए मुद्दा लेके आया हूं एक ऐसा मुद्दा जिसमें 99% लोग पीड़ता है ऐसा मुद्दा लेके आया हूं इसके उपाई के बारे में बताऊंगा हमारा चैनल है दा सीक्रट ओफ यूर लाइफ अगर आप किसी भी अपने रिष्टिदार को दोस्त को मित्तर को ये वीडि है वो तो हल होगी ही होगी और जो अपना दोस्त है मित्तर है उनके मदर की उनके भाई की हर घर में ये समस्या है जो मैं बोलने वाला हूं लेकिन इस वीडियो को शेर कीजिए ताके दूसरों का भला हो सके क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारा हिंदोस्तान के लोग जो बाहर बसे हुए हैं कनेडा, अमेरिका, इंगलेंड, न्यूजलेंड, अस्टेलिया और भी देशों में और भी जो मेरे को प्यार करते हैं देशों के लोग उन सब की समस्या है उन सब ने बताया प्रफेसर साब आप इस समस्या के बारे में सब को बताईए हम बहुत ज्यादा पी करना है और कमेंट में मेरा करता है मंतर, और नमाश्य वाइक का जाप ज़ूर लिखना है क्यूंकि एक मंतर का जाप अगर आप बोलते हो किसी मध्यम के जरिए, चाहे आपने मैंने बोला और आप ने कमेंट में लिखा, बेखिये, कहते हैं दिल से बोला गया एक कशर क्रिवान के नाम पे लिखा जाता है जो आपने गल्ती से हमारे जो करम होते हैं हमें यह नहीं पता में ऎसे चल रहा हूं क्या पता मेरे पाउं' के नीछ मैं खी भी या कुछ ऐसा वरड निक्ल जाते हैं तो उन वरडों को दूर करने के लिए मैं ओम नम शिवाय का जात बोलता हूं लोग बोलता है ओम नम शिवाय मैं 작은 होता है नमो नहीं होता है पहले तो ये आप बातें के कि चलो बाते करेंगे बहुत सारी आज बात है घंबीर मुद्य की आज बात है उसकी उपर जो हर घर में हर इनसान के उपर ये बुमारी है उस बुमारी के बारे में बात करेंगे आज से अगर मैं बात करूँ कम से कम दो हजार पाँच के यानि कि छे साल पीछे चला जाओं तो मेडिकल अस्ट्रोलोजी में मैंने पाउं अभी रखना शुरू ही किया था क्योंकि मुझे तरियोस्ती रहती है, मुझे इच्छा रहती है कि मैं किसी लोगों का भला कर सकूं, कैसे कर सकूं, चलो उपाए तो आप करते हो, हल थोड़ा मोटा होता है लेकिन असली हल का तभी पता चलता है अगर आप कोई भी बिमारी मेरे साथ लेके आते हो उससे जो पीड़त बिमारी आपको करती है दर्द आता है उससे जब रहत मिलती है तब मुझे लगता है कि वाके मेरी एस्ट्रोलोजी की जा रही है आज कल प्रोब्लम पता क्या है? सबसे बड़ी प्रोब्लम है आज कल इनसान अपना काम खुद नहीं करता इनसान पता क्या कहता है? मैं काम बल रखता हूँ, मैं कुछ कर लेता हूँ पहले हमारी जो मां होती थी मैं अपनी मां की बात ही करता हूँ हमारा जो ना, मैं बहुत गरीब परवार से हूँ लेकिन जो मेरे दादा परदादा थे, वो अमीर थे जो परदादा थे, क्योंकि हमारी कर्यानी की दुकान थी पाकिस्तान में, चलो बटवारा हुआ, हम इदर आए बहुत ज़्यादा मेहनत की, मेरे दादा ने, मेरे फादर ने बहुत मेहनत की, लेकिन वो मेरे परदादा थे नहीं हो सके लेकिन अब भगवारी किर्पा से मैंने बहुत मेहनत की, दिन रात एक किया तब ही इस मकान पे पहुंचा, और मैं कोशिश करता हूँ पूरी दुनिया को उस मकान पर लेकर जाओं जिस मकान पने पहंचैंगा में बहुत पंजबी में चिकनी मिटी बोलते हैं आप पताने क्या बोलते होंगे जैसे मुलतानी मिटी होती हैं उसके साथ गोबर को मिक्स किया जाता था तो जो भैस का चारा होता है तूरी बोते हैं पंजाबी में हम उसको मिक्स करके आंगे में मेरी मां लगाया करते थी तब पोच्चे वगरा नहीं लगते थे क्योंकि कच्चे होते थे जातर तो मिट्टी के ऐसे लगाया करते थे कभी जिंदगी मेरी मदर को ना पीड़ की प्रोड़म रही ना गर्दन की प्रोड़म रही तो तक ही, तक है आप up जाती है। वह पाइप पता क्या करती है वह पाइप। की हड़ी नी रीड़ की हड़ी चैसे मान लीजी दी है इसके साथ से कि पाइप चलती है मोटी होती है ग pista कभी देडर एक नार इसरो रहे एक राइप डिती है एक रेज़ रहीं जो की औरै जाधे दोने लोग पत neither क्या करते हैं जो दिन रराथ कंपीटर के उपर काम करते हैं जो दिन रहत एक तक मोबैल को नहीं फोड़ते जुढ जो दिन राथ तीनाटक का नीज गरदन को गुमाया नहीं नसे ढिले दीरे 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 जाम होने शुरू हो वह नसे जाम होती है तो पता क्या होता है मैं आपको बताता हूं जब वो नसे जाम होती है तो हमारी गर्दन नहीं हिलती हम इधर गर्दन करते हैं इधर गर्दन करते हैं इधर क्योंकि आपने नसो को जाम कर लिया वो जब नसो को जाम कर लिया तो आपने एक्टिविटी की ही नहीं चले ही नहीं अगर चले ही नहीं आप तो वो नसे कैसे ठीक होंगी उसकी जो तरल्ब पडार्त क्यूंकि जो हमारी पाइप लख वाइप क्या मांगती है यह यह को बताता हूं पैप के बीक में हवा शून का दोरा ब्लेड पेशर पानी उस पाईप में पडार्थ चलता है क्या पडार्थ पानी का पदार्थ लहू का पदार्थ पानी देशी जैसा होता है उसा प्रड़ा देघौस तो प्लास्टिक को दूसरे प्लास्टिक वार पोजिट्वप पाइब जुर जय पताका वाज जाता है इसी तरीके उस प्लास्टिक प्लास्टिक क्या है पानी की पैप वो पानी की पैप होते हैं तो प्लास्टिक प्लास्टिक यह पानी की बात करूंगा पहले मैं ऊपर की बात कर रहा हूं जब वह पाइप के बीतर आपने एक्टिविटी की नही उस पानी को हलायने वो दीरे दीरे जाम होना शुरू होता है तो क्या होता है जिसे हम सरवाइकल की प्रोब्लम बोलते हैं पहले हमारी माता क्या करती थी अंगने पोच्चा लगाती थी फिर दीरे दीर हमने क्या किया मेरे मुझे याद अभी तक जब हमारे बाद थोड़े से को किसी को भी या कोई problem पीठ की प्रोलम हो या करदण की प्रोलम कभी नहीं देखा लेकिन आज कल 99 परसेंट लोगों को ये problem है मुझे पता है 99 परसेंट को पता है क्यों प्रोब्लम है क्योंकि वह जिन्दगी में अपना काम करना भूल ही करने करते हैं घर काम चोटा मोटा नहीं करते हैं अगर घर का चोटा मोटा जर्बू जी करने कर दिये नहीं पिक्टर रेक्टे क्राट टेट्टा किरा टेख शिर टीमरी याद है तो पीड है पर और क्था कघप फर बेब कशलary मैं तो पर तो उसको कहता है क्या स्थाया कॉछ्छा है वो कहता है कि उसी तरीके से जो हमारी एक्सराइज होती है ना यह किसी नाड़ी को भलोक नहीं होने देते हम पोच्चा नहीं लगा सकते थोड़ा मुटा जारकूजी कर लीजिए यहां पे जैसे कि यहां पर टीवी कि या कुछ पम कुछ इस संहिए तो गारी साइब लगाओ ता हुथ कुछ नहीं को glue उटा हुपर से आप लगाते है ऐसे असे करके सब्सक्राइब आपने इस नत्से को खोलना है ऐसे इसको लाइए जितना आप अपने गर्धन को नहीं लाना गर्धन को आप जड़ गी आपको अपने बाजू से काम करना हां इदर से ऐसे करते हो फिर 15 दिन के बाद वो दीरे दीरे नसे खुल जाती जब हासला हाथ हलाते हो तो आप ऐसा करती ही क्यों पहले से हाथ लाना आप एक्टिविटी करना तीज चलना शुरू कर दीजिए मेरी गरंटी है कभी भी शेफाली आजाई नहीं शेफाली कहती मेरी गर्धन अकड़ गई क्योंकि वह बहुत काम करती है वह क्या करती है कि सुबह से लेकर शाम तक सक काम है उपाई लिखना वो उपाई लिखते लिए यसासा है उसकी स्पीड बहुत जाब तेजा है उसकी घर्धने के अकड़ा आ गया कहती मेरा दर्दन होने शुरू हो गई अगर दिन फिर उपाई लिखना तो अगर हम एक टक होकर निगाहां लगाएंगे अपनी आय से एक तरफ लगाएंगे तो हमारी यह नसे जो होती है एल फोर के पास ना एक नस होती है वह अकड़ जाती है वह देर दर्द होती जो हमारी फून आ गया मैं भूल गया था उसको सालन मुड़ पर लगाना अब लगाता हूं क्योंकि हमारा जो एक तरफ बीज में रह जाएगा क्योंकि मेरी बाते मुझे खुद नहीं पता चलता है तो कहां पे था और कहां चला गया तो शिफाली की बात कर रहा था मैं वह ऐसे से उप पाई लिखती है अगर हम दिन में पाच गंते चार गंते किसी और एक तरफ देखते रहेंगे या कंप्यूटर की और देखते रहेंगे तो हमारी जो है नस वह दीरे दीरे जाम होनी वही होगा तरलपदारत कम होना शुरू हो जाएगा तो उसके लिए हमने क्या करना सुब मैंने का शुब्दा उसकी ऊपर करता हूँ कि मुझे जो चीज दिखाई देती है मैं कहता हूझ पूरी दुनिया को मैं ठीक करो तो फिर क्या हुआ जो है तो पिर लुद्व चलो में बार जों सौन में लगता दीरे ठीरे ठाक रहता है इंसान बाते करता करता क्योंकि तो यहां भी मैं ओफिस वगारा साफ थोड़ा मुझे शौंग है सफाई का छोड़ो मुझे सौंग है काम करने का बार मेरा बगीचा है बगीची थोड़ ले लिया मन बेटेने मेरें करता हुं घूद गयुक्ति थेश्ठाफ यह करता हूं जॉट यह करने हाऊ शुरू कर देगी तो आज मैं बताए है नोग्ट पस्ट पास लेकर गया शवाली को मैंने बोला अब अब ड्रसाब इसको क्या मुझे पता है इसको क्या सर्वाइकल हो गई यह उपाय रहें लें केता है कि तो वह उती है अब बहुत हरान हुआ के लिए टौट को सद्ट होती है मैंने का शेफाली तू रहने दे तु तरह को दूब शब्क करता ह। कि उपको पार्क के रहा है नहीं को जो कि यह लुकर वाजुब की टीन डिन क्रवाई वो ठीक होगी मेरे पास अगर दो हुआ था कब्माइडिका स्टेडिक अट रहा था मेरे कोई प्रोलम हो प्रोल्म हो गेठी कोई गार दूपर कंप्पूट लेकिन एक दर्द जो बिल्कुल ठीक नहीं होती वो बताऊंगा बाब में क्या होता है कि जब हम अक्साई करते हैं तो यह तरलबदार था जब पसीने के साथ जब आपका पसीना आप तीस दोड़ते हो भागते हो जैसे कि मैंने बताया पहले मेरी मां पोचा लगाया करती थी अब हमने बाई घर में शबड़ लीया पोच्चा हम लगाते नहीं सफाई हम करते नहीं तो क्या होता है फिर पिर फिर फिर हमारा वेर बड़ता है खाते रहते हैं बिमार्यां तो आएंगी ही आएंगी 100% आएंगी तूंहीं आएंगी क्योंकि अगर आपकी मशीन बंद पड़ी है चलो मैं ग्रंटी देता हूं हाला के पत्रोल कर कभी खराब नहीं होती वह जब सर्फ मारों ठीक हो जाती है पत्रोल कार को भी खड़ा कर दो आप कृच और स्टाग हो गया जब देघिर लगे चले जब टायर क्यों दो साल तक पर रहे आपने घाडी ना चलाई उसके मिच माटम आ बनना शुरू होना शुरू हो जाता है तब आप एकदम से गारी उसको बगाओ उसका इंजन खतम हो जाएगा इसी तरीके से आपका इंजन है आपकी मिशिनरी है अगर आप इसको नहीं यूज करोगे तो मेरी गरंटी है फिर मैडिसन तो आप खाओगे कही डॉक्टर के पास बजाने से हां फिर मैडिसन क्या है है जहर है उसके भी तर लिखा होता है यह सका रहे हो तो इसके साथ यह हमारीं आ सकती है। जरूर लिखी होती है कभी भी आप मैडिसन जब लेते वक्त कभी आपने हदायत पड़ी कि वाकई में यार यह अगर मैं इसको खाऊंगा तो मैं परिशान हो जाऊंगा कभी पड़ा आपने नहीं लेकिन हां मैडिसन जरूर खाते हैं इस बात की गरंटी है क्योंकि मैडिसन तक हाने से हां दर्द तो हड़ गया लेकिन दर्द हड़ गया उसके साथ आई सब्सक्राइब कर ली वह भूल गए आप दो पर लिखा पस पैशा वह अपने पड़ा नहीं चलो एक छोटा सा काम नहीं किया आपने सुबह की सेयर नहीं की आपने अपना काम खुद नहीं किय बिमार हुए और मेडिसन खाई बंबारी तभी 120 साल की उमर थी अब कितनी उमर रह गई है उस में सब्सक्राइब उसको बेसे चलता रहता है घजाता है कि विजदा रहना मैंने का उपलता रहां बोट कुछ भी काम खुद करो बैठे लेना कुर्सी बैठे रहना बैठे लचलो वागते हैं जो इनसान अपना काम खुद करते हैं मैं लिखके देता हूं सिनियेचर करके तो आज तक जिंदगी में कभी स्रवैकल नहीं होगा कभी शाठीका नहीं होगी जो डॉक्त बोलते हैं कभी कुछ नहीं होगा यह गर्दन की बात चलो एक बात तो मैंने आपको कलियर कर दे अब रही बात में बात जो बोलने वाला हू देखिए सिदा खड़ा हूं जो हमारा पेट अगर पेट बार को आ जाए ते ऐसे ही हमाई पीठ की जो रीड की हड़ी है यह अंदर जानी आप अपनी शैट उतारी शीशे की सामने खड़े हो जाएगे यह चरदी आपकी यह वाली चरदी यह पीठ को दबा देगी तो आप आपकी रीड की हड़ी है ना ँद्ञां थो बीचे बीज की जाती जैगी आप्की रीड के भी पहले आसे होती जब बच्चे जं जनमिंगते उसको देखना उसकी हड़ी यहां मन के आपको दिखाए देंगे पहले मैं आपको थोड़ा नीअ सभी इसके बारत इसके बीच में थोड़ा सा पदार्थ होता है लहू होता है और इस को मांते हैं रीड के दिक को मांते हैं रीड कि प्रिंद का ऐसी हं पह defining होती है वह एक तो इसको थोड़ा साथ पिया जा सकता है इसको बेंड किया सकता है ऐसे बेंड किया सकता पीछे दाना वैंड कर सकते हैं हां जो प्रैक्टिस करते हो बेने कर सकते हैं जिस एक बिल्कुल नहीं होती वहां यहां एसे यह चरभी ना मेठीट की चबी पीछी आ होने था हमारी हड् Tyk Pam Şu तो लिएक की अदा एसे Self बेंड होते हैं यह मन के थोड़से बाहर गोदे थे थोड़े से बार इदर को hippie you pray मैं उसके साथ एक पाइप जाती है कि अवैसद के पाइप को तसको करते हैं कि जब मढशेकर करते हैं तो सबसे जो इधर तक टर्फ डाइब कर फो जो लाइन जा रहे होती है वो फोलेज किस स्कलकलिकी की हमारी तक है तो हमारी जांग में पर दाना हो जाता है कि दिए दिए कि या कि चर्भी आपने भड़ा ली काम आपने नहीं किया और बाद में डप्र पाज आते हैं जी हम रहा क्या हो गया हमारी पार पीछ फॉर एलफ ड़्वाइच्छ कर रहा है क्योंकि वही पर मनका ज़र बाट होता है यहां पर उसी बाट हो तो वही मनका जब तो पाइप के साथ टच करता है तो फिर तो टच करेगी कि चरवी आपने इतनी बढ़ा ली तो वह पाइप कहा जाएगी रिडिकेटी की साथ दुबाएगी क्योंकि देखिए माल लिजी यह यह पाइप है इतना गैब है पीज में जब आपकी कि चर्वी बग जाएगी वह पाइब को ऐसे दबा देगी तो ऐसे रेडिगेटिक साथ टच करेगी फिर हम डॉक्टर के पाज आते हैं प्रिशन गाते रेडिगेटिक थोड़ा सा काथते हैं देखिए क्या कुछ करते हो आप एक छोटा सा काम अपने फेट की चर्वी नहीं क कमाल की बात है एक छोटा सा काम जितना आपका वेट है आपकी हाइड के मताबक हुए होना चाहिए है कितना वेट ठोना चाहिए जैसे मेरी।ट दस इस हाइट है है तो मेरा वेट कितना होना चाहिए जड़ज़टellow diligently to 73-74 बास आप सुनके हरान हो गया मेरा 74 kg नेट है और 74 भॉर केजी ही चाहिए देख़े कितना सहत का ख्यार करता हूं करो मैंने कुछ नहीं क्या चेप दूद पी लिजिए चाहि यह नहीं कहना कुछ भी मेरे साथ मेरे जो जाने हो तरसा बहुत पतले हो गए मैंने का हाँ दिलकुल पतला हो गया क्यों मैं नहीं बढ़ने दिता मैं मैं खाना पीना छोड़ देता हूं देखिए आपने क्या किया एक रीड की हड़ी को आपने अंदर दिखे लिया जो कि चबी ऊपर आ गई तो रीड की हड़ी दर्द आपने की पैप दबगी नसोर की और आपकी पीड दर्द करनी शुरू हो गई तो पीड दर्द बहुत असा जल्दी मृत्य हो जाएगी यह ट्यूमर को काम कीजिए अनाज जो होता है इनसान को मोटा करता है कम से कम रोटी तो एक टैम ही खाने चाहिए मैं तो एक टैम खरता हूं सच बोलुता हूं सुबह सुबह हां कभी-कभी दिल करता तो एक पोठी खालता हूं छोटी सी रात को आगे की आगे जानी शुरू हो जाते हैं, भाते मेरी बहुत जादी होती हैं, तो इसलिए सब को मैं ये बताता हूं, हर इनसान को अपना काम खुद करना चाहिए, मैंने ना मेरी कोठी बहुत बढ़ी है, मैं आपको अपने बारे में बताता हूं, और मैंने अपने बेटे को अब तुमने क्या करना है आप अब मैं क्या करता हूँ इतनी बड़ी कोठी के सफाइ नी होगी कूंकि मैरा तरीका पतागा है मैं खूद अपना इसका में रहता हूं ढ़्यान सुनने वाली बातcek मैं जेन लगानिन और धोने को घजा रहा हूं माइं ञाधेगाइन वालो यह जातकत है मैं जिम में जाओं या कुछ ऐसा करूं ऐसा कुछ नहीं है पैसे बचाने वाली बात नहीं है आप वही गरीबों को दीजिए जो बचे पड़ नहीं पाते हैं और साथ में आपकी से ठीक रहेगी सबसे बड़ी बात आप लंबी उमर जियोगे आयू जियोगे लंबी आयू ज खुद बास अगर आप अपना काम खुद निना करते तो फिर पता क्या होता है दुमारियां आपको घेरेंगी घेरेंगी हम पता अमीरों की तरह क्या करते हैं सुब्र सुब्र करते हैं फिर जाके बाहर जाते हैं फिर उसमें काम करते लिए काम करते लिए काम करते शाम को आ और वहारे लड़के दो तीन हैं मेरे को हाथ नहीं लगाने देटें मैं एक बहाना ना करते हूं मैं धार आध करता हूं ने वो और ना करना है लिए ब्च Yuri ली बच्चे मेरे सब करते आध को पता है ऐस्थर हमारे को इस अफ़ाहearки करते हैं सबसे बड़ी बात वही है अब मैंने क्या कि ऊपर यह मैंने उपर ऑफिस सब्सक्राइब बना हुआ है लेकिन उपर मैंने क्यों लगाया क्यूंकि मुझे कुद्ध के साथ बहुत जड़ा प्यार है और एक लड़के बोला था सर मेरे बाल जड़ते तब मेरे बाल जड़ते फिरा लेकिन आज इसवाठी को बताँ मेरे बाल जड़नें बन ंोगे सो परइसे और बाल दुबारा सी आने श्रू रोगे वह तैसी आने होगे ऑक्सीजन मैं दिन रात लैता हूं हमतिस सुभे से अन जलेकर गश्चन पार्ट बिल्कुल भी यहां पे मैंने कुल्डर लगाऊंगा कुल्डर की हवा से भी आएगी में पास हाँ तो कि मैं नेच्छर हवा लोगा मुझे असा लगा के वाके मेरी आई सेट ही कोई मेरे बाद जरते थे वो भी ठीक होगी स्किन की जितनी बमारी थे वह भी ठीक होगी सिर्फ क्या किया मैंने अपना स एपश्चर कर लो मेरे दमाग में आया बात में बाते पदेनी होती यह नई होती हाँ इसका उपाए बदाता हूए अब आपको मैं क्योंकि जब हाम कोई भी का तियेन घरा की लिकी अब तो बाट वभी डप्टरी की कर लिए मैं ने के ग्रहां की बात करूंगा तब ही तो क का मोहनी शुरू हो जाएगी. पहले सबसे पहले बखाना खाना भूर करें क्या खाए? खीरा च्छर च्रके स्मेत सेव च्रके स्मेत सुरूड कर न लिया दिन का सकता है जतने फ़रोड खाया उस hazards वह और इंसान पत्ला होता है रिर्पनीं पीच सकता है जो जो इस तो तो आई हो वाट तो सब से बढ़िया और होता है मचली को आते की गोलिया आपने खुलाने हैं बुद्धवार के दिन अगर आप बुद्धवार के दिन आते की गोलियां ख़ाते हो मचलियों को शाम के समय तो रीड की अड़ी का दर्द तो होगा ही होगा दूर और साथ में आपके जो रहू से प्रोब्लम आ रही है वो भी दूर हो जाएगी हाँ इस एपिसोड को जाला जाला लोगों तक शेर कीजिए ताके जितने भी लोग रीड के डिसे पीड़त है वो उनकी पीड़त दूर हो सके दर्द दूर हो सके वो ठीक हो सके आज बस इतना ही आगे कुछ और प्रोब्लम होगी कोई भी मेरे साथ बताते हैं तो मैं आपको जरूर बताऊंगा और कमेंट में आम नमस्वाय लिखना मत भूलेगा नमस्ता सूर्य मनी यंत्र आपको काम्याबी की बुलंदियों तक पहुंचाता है और अपने अपनों का जीवन बदलने के लिए अपने घर ले आएं अभिमंत्रित सूर्य मनी यंत्र